आपको बताने वाला हूं कि आपको एड्सन अप्रोब भी मिल गया है, आपने वेवसाइट पे लगा दिया और रणिंग हो रहा है आपका जो एड्स है वो चल रहा है बट कुछ रीजिनों के वज़े से वो एड्सो होना बंद हो जाता है जैसे कि आपने कभी दूष है जैसे कि आपने कभी तीम चेंज किया या फिर आपने बहुत सारे फ्लगीन्स यूज करके रखे जो की कैच and removal या भी आपको श्मीद करना आपके वेवसाइट का, इसके वाजे से आपने बहुत सारे फ्लगीन्स जिसे करके है, नायट्रो बैग यह सारे क्या करते हैं कि जो भी आप विपसाइट के अंदर बहुत सारे जावा स्क्रिप्ट, JSS, CSS यह सब को मिनिफाई करते हैं मतलब छोटा कर देते हैं ताकि वो लोड होने के टाइम पर बहुत ही भाशली लोड हो जो प्लगेंस हैं जिसे कि मैंने बुलना नाइट्रोपैक और लाइट्सपीड या फिर डावल्ली उप्टिमाइज इस अरे प्लगेंस क्या करते हैं इस का एड्स का एड्स को यह से उसको मिनिफाई कर देते हैं जिसके वाजे से हमारा एड्सपीड को बन्त हो जलता है एक रिजिन तो ए हो गया या दूसरा रिजिन है कि आपका वेबसाइट का स्पीड है बहुत ही ज्यादा स्लोग है तो Google चाहता ही नहीं कि आपके उसकी कोई आपके वेबसाइट पे विजिट किया पांत सेकंड तक कोई भी रिस्पॉंस नहीं किया तो ऐसे वेबसाइट को Google क्या करता है रिमूट कर देता है अपने जो सर्च कांसॉल है उसमें नहीं लाता है क्योंकि बिना मतलब कर लोगों कर टाइम बेस्ट होता है यह स्पीड के वज़े से तो Google वहां पे एड्स हो ही नहीं करना जाता है दो रिजन हो गए जैसे कि अभी मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे हम fix करेंगे उसके साथ हीसाथ मैं आपको बताऊंगा कि हमारा HTML रिमूब हो गया है तो कैसे उसको वापस नाइंगे आपका वेबसाइट पिरसे नॉर्मल हो जाए थाकि आपको सारे एड्स वापस से च पर बता हूँ कि मेरे वेबसाइट पर जो प्लगिंग्स यूज करने के वज़े से मेरा जो वेबसाइट है उसमें एड्स बंद होगे दूसरा रीजिन यह भी हो सकता है कि आपका आपने रिसेंट्री आपने थीम चेंज किया है इसके वज़े से भी यह प्रॉब्लम्स ठेस करते हैं लोग तो मैं आभी आपको लिखाता हूँ कि इसको कैसे ठीक करना है अच्छलों कि मैं अपने लेक्टर स्कीन पे लेके जाता ह हो आप है यहां पर कोई पी एड्स यह होता है नीचे भी एड्स होता है बटे यहां नहीं हो रहा है कि अधर किसी और आटिकल को अपने कर देखता है यहां पर देखिए यहां पर पर कोई भी सो नहीं हो रहे हैं किसी प्रता का अच्छ नहीं हो रहे हैं हम क्या करना है तो पहले हम लॉग इंद कर लेंगे अपने गूगल एड्स ने देखें कि हमारा आटो चालो है कि ने देखें यहाँ पे ऑन दिखा रहे हैं एक बार हम उसको आपन करके भी लेंगी कि यहाँ पर तो डिशेबल नहीं है यहाँ पर भी सब ठीक ही दिख रहा है तो नहीं दिख रहा है सिप्वाइज देख रहा है कि हमारे जो कोई उसू नहीं है हमारे पॉलिशी सेंटर में जबी हमारा कभी-कभी जाता है तो वह यहां पर दिखाता है कि आपका मिनिममाइड का लग चुका है आपका अन्नून क्लिक हुआ इसके वेज़े से मिनिमम एड लिमिट लग जाता है तो इसके वेज़े से वहाँ पर दिखाता है वट यहां पर कुछ भी ऐसा नहीं है अभी हम चलेंगे अपने डैंपोर्ट पर हो हमें अग्या करना है जितने भी प्लगिन से है उनको हमें एक अव्ब करके निकल जाएगा आप रेंट रहे लेगा से निकल जाएगा और और च लोड़ा में टीमी करूं testify देना तो हमको चलना है इसको डियेक्टिवेट वापत से कर देना है डवलूपी अप्टिमाइज को कि अब हम चेक करेंगे कि हमारा वेबसाइट पे कोई एड आया के लिए है कि एड के लिए थोड़ा सा जगा दित रहे हैं बड़ वहां पे एड सो नहीं हो रहे है कि अधि अधिया है कि इपके यहां पर कहां 싶은 कि कि और आटिकल मिभा आयवा जिए flud कि रहाने यहां कि अधि विए क्वेठेशDad एड में आया भार अभी हमकोers ट्यक पिए खिल जाना है सिंपली जाएंगे एडह पर यहां से जो कि हमारा Google का और रेत है उसको कॉपी कर लेंगे कॉपी करने के वाद हमको सिंपली आता है थीम सेक्षन में पर से पहले हम एपेरेंस में जाएंगे वहां पर थीम एडिटर में जाएंगे हमने अलड़ी हमारा जो इसको है अलड़ी काफी कर लिया है यह दिके हमारा यह ओपन आचुका है थीम एडिटर हम जाएंगे हेडर में हेडर सेक्षन डूड़ेंगे जो भी आप थीम से उसको ही सेलेक्ट करना है दूसरा नहीं करता है हेडर में जाने के बाद आपको देख लिजी आपको कहां पर पेस्ट करना है मैं आपको बता देता हूँ जो हेडर रहता है हेडर की जैस्ट नीचे ही आपको पेस्ट करना है फस्ट हेडर जो लाइन है यहां पर यहां पर ने करना है आपको सिंपली हेडर के नीचे ही इंटर करना है इंटर करते ही इसके बाद वहां पर पेस्ट करते ना थे थीक है यहां पर पेस्ट कर देता हूं रहां पर प्रेस्ट करेंगे यहां पर आपर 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 नहीं हो रहे हैं यह थोड़ा सा टाइम लेता है पर होगा आभी देखते हैं क्या करते हैं हम अपर से प्लग-in section में जाएंगे यहां पर जो लाइट स्वीड करके है उसको एक्टिवेट कर लें किसी प्लगिंग जो भी कैच रिमूब है वहां पर जाके उसको कैच रिमूब करेंगे उसके माद इसारे में अभी टैब क्लोज कर देता हूं और सिंपली क्या करता हूं इसको कॉपी कर लिया और अब हम जाएंगे एगनोटों बोर्ड में जाएंगे एगनोटों बोर्ड का में काम है यह है कि कोई भी इसके अंदर डेटा सेव नहीं होता इसके वज़े से हमारे देख जो की एड्स हो आ रहे हैं वो सो होने रहे हैं सब्सक्राइब मैं किसी और प यहां पर दिखा रहे हैं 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 कि और पूराने पोस्ट में जाकर देखते हूं तक ही देखते हैं कि इसमें आड उत्सों हो रहे है कि नहीं हो इसमे कि उसके बाद सब कुछ की इसमें भी एड होना चीह यहां पर भी आजा हैं है अब हैस्ट के सरह इंब एड आचुके हैं यह देखिए यहां पर भी आट हो रहा है कि यहां पर भी अ एक अधे कैसे लग ए बीडेयो और अगर थोड़ा भी आपको helpful लगाओ, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मिलते हैं ऐसे ही वीडियो में, थैंक यू फार वचिंग फैंड